Hey guys welcome to my YouTube channel और आपका स्वागत है एक और मज़ेदार वीडियो में। ये हमारी जो ऑनगोइंग Resume Builder की सीरीज चल रही है उसका सिक्स्थ पार्ट है, जिसके अंदर हम अपडेट और डिलीट का फीचर बनाएंगे। पिछले वीडियो में हमने क्रिएट करने का फीचर बनाया था कि हम सीवी कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है, जिसमें कि ऐसा ये बेसिक डिटेल्स है, पर हमने इसमें education और Skills और जो experience है वो ऐड नहीं किया था। वो क्योंकि हमने छोड़ा था किसके लिए, वो हमने छोड़ा था uh, इसके लिए जब हम क्या कहते हैं एडिट करेंगे तब वहाँ डालने का ऑप्शन देंगे ताकि बंदा अपना कुछ भी ऐड कर पाए एज अ फ्रेशर या जो भी है, जो भी वो डालना चाहे, ठीक है। तो I hope तुम इस वीडियो से बहुत कुछ सीखोगे। अगर तुमने ये प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक है, जाके पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हो। और तुमने अगर अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है, जो कि एक बुरी बात है, तो तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाल बटन पे क्लिक करके, फ्री है। और या without wasting any time start करते हैं। तो ठीक है, देखो सबसे पहले हम यहाँ पे एडिट का फीचर बनाएंगे। अब पिछले पेज में हमने, पिछले वीडियो में हमने एडिट अपडेट रिज्यूमे का पेज बना लिया था ऑलरेडी, तो हमें ज़्यादा उसके लिए मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम सिंपली कहाँ जाएंगे, हम जाएंगे अपने माई रिज्यूम्स पे और यहाँ पे एडिट बटन ढूंढेंगे। कहाँ है हमारा एडिट बटन, ये रहा हमारा एडिट बटन, ठीक है। और यहाँ पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, आ, यहाँ पे लिखेंगे भाई question mark question mark question mark कह रहा हूँ। यहाँ पे हम करेंगे कि हमें भेजना है कहाँ, हमें भेजना है अपडेट, कहाँ गया है update resume dot P H P पे भेजना है, और इसकी जो आईडी होगी वो ये होनी चाहिए, रिज्यूम आईडी जो है वो ये होनी चाहिए। अब रिज्यूम आईडी यहाँ पे कहाँ से मिलेगी भाई, तो रिज्यूम आईडी ऊपर रिज्यूम के वेरिएबल से मिलेगी, तो यहाँ पे सिंपली हम ऐसे लिख देंगे डॉलर रिज्यूम आईडी, ठीक है, ये हो गया। रिज्यूम आईडी कुछ ऐसी होनी चाहिए। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, एडिट पे देखो जाएंगे तो रिज्यूम आईडी दिख रही है। पर इसको थोड़ा और अगर इंटरेस्टिंग बनाना है तो तुम आईडी की जगह यहाँ पे स्लज भी दे सकते हो, कुछ इस तरीके से, ये और इंटरेस्टिंग बन जाएगा। अब देखो, अब एडिट पे ले जाएंगे तो देखो स्लज आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो देखो रिज्यूम आईडी ऐसे आ रहा है, जो कि थोड़ा कूल लग रहा है, प्रोफेशनल लग रहा है, राइट। आईडी की हटा दो तो और बढ़िया लगेगा। हाँ, बैक जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं, एडिट रिज्यूम, ये बढ़िया लग रहा है, राइट। अब यहाँ पे देखो तो यहाँ पे अभी कुछ भी डिटेल नहीं दिख रही है, जाहिर सी बात है क्योंकि हमने कुछ ऐड नहीं किया है अभी। चलो ऐड कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे हम जहाँ पे हमें रिज्यूम्स की पूरी डिटेल मिल रही है, हमें सिर्फ एक रिज्यूम की डिटेल चाहिए, तो हम यहाँ पे रिज्यूम लिख लेते हैं और रिज्यूम फेच ऑल की जगह यहाँ पे फेच एसॉक लिख लेते हैं, ठीक है। इसको यहाँ से हटा देते हैं। अब यहाँ पे ऑथ आईडी तो मैच होनी ही चाहिए वेयर वाली कंडीशन में, साथ में एक और कंडीशन मैच होनी चाहिए कि भाई जो आ, क्या कहते हैं स्लज है वो इक्वल इक्वल वो इक्वल होना चाहिए डॉलर।
डॉलर स्लज के, ठीक है। एंड एंड लगा दिया हमने इसमें, इसको हम ब्रैकेट में रैप कर देते हैं। एंड का मतलब दोनों ट्रू होंगे तो ही हमें ये वैल्यू रिटर्न करेगा। सिंगल कोटेशन है यहाँ पे, यहाँ पे भी डबल कोटेशन डाल देंगे, प्रॉब्लम सॉल्व। अब स्लज के अंदर क्या चाहिए हमें, तो स्लज के अंदर हमें चाहिए ऊपर से जो मिल रहा है हमें गेट रिज्यूमे, और अगर ये नहीं है तो ब्लैंक। परफेक्ट, ये रहा रिज्यूमे। और अगर इनमें से दोनों में स्लज, ठीक है, ये रहा रिज्यूम आ गया फैच असोक। अगर रिज्यूम नहीं मिल पाता है फॉर एनी रीजन, रिज्यूम अगर एग्जिस्ट नहीं करता है तो क्या करना है, तो भाई इसको रिडायरेक्ट करना है। और क्या करना है, इसको हम कर देंगे रीडायरेक्ट। कहाँ रिडायरेक्ट कर देंगे, तो हम इसको रिडायरेक्ट कर देंगे माई resumes डॉट PHP में हम इसको रिडायरेक्ट कर देंगे। हम इसको यहाँ पे सेव कर देते हैं, रिफ्रेश करते हैं, देखो यहाँ पे सब कुछ सही है। अगर मैं यहाँ पे कुछ छेड़खानी करता हूँ तो भी ये सही है। ऐसा कैसे हो रहा है? अच्छा, हमने इसको माई resumes के अंदर चेंज कर दिया है, शिट। ओके, तो हमने इसे गलत जगह पे बना दिया है, कोई दिक्कत नहीं, हमें चाहिए तो कुछ ऐसा ही, राइट। तो मैं काम करता हूँ, मैं आ, इसको यहाँ से लेके यहाँ तक कॉपी कर लेता हूँ and then control Z Z Z Z Z दबा के इसे वापस से पहले ऐसा कर देता हूँ जैसे ये था और जैसे इसे होना चाहिए था। Okay, alt Z Z order by D E S C. Okay, I think हमने अंडू कर लिया, ठीक है, देख सकते हो परफेक्टली दिख रहा है। मैं इसको एडिट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ आ गया, ठीक है। हमें एडिट रिज्यूम पे क्लिक करना है, माई resumes पे नहीं। ओके, तो यहाँ तक तो हमारा ठीक है। हम क्रिएटर क्रिएट रिज्यूम हो गया, अपडेट रिज्यूम हो गया। अपडेट रिज्यूम पे सबसे ऊपर आते हैं, अपडेट रिज्यूम पे यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम सारा पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कोड हमारा ठीक है, select all from resumes where this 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 where ID जो है यूजर आईडी के इक्वल होनी चाहिए और स्लज जो है स्लज के इक्वल होनी चाहिए, where by ID DSC. Order का इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ऑर्डर हम कर नहीं रहे हैं तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे हैं रिज्यूम, resumes के अंदर फैच एसोक है, ठीक है, और रिज्यूम अगर सेट नहीं है तो माई resume डॉट पी पे रिडायरेक्ट हो जाए, ठीक है। अब हम इसे रिफ्रेश करते हैं, select all from resumes where slug equal to slug, okay, and user ID is equal to, अच्छा ये कंकेटिनेट कर रहे हैं तो हमें ऐसे करना पड़ेगा, है ना, हो गया फिक्स। अब हमें अगर Resume नहीं मिलता, मगर अगर, मतलब अगर मैं ये गलत दे देता हूँ तो देखो होम स्क्रीन पे हम आ गए, ठीक है, परफेक्ट। तो हम यहाँ पे एडिट कर लेते हैं एक Resume को, और यहाँ पे अभी कोई डिटेल दिख नहीं रही है, मैं यहाँ पे डिटेल दिखा देता हूँ। और हम क्रिएट Resume से इसको भी उठा लेते हैं, हमने जो यहाँ पे बनाया था फॉर्म के ऊपर, पर्सनल इन्फॉर्मेशन के ऊपर, ठीक है, Resume टाइटल ये भी हमें चाहिए क्योंकि ये भी ज़रूरी पार्ट है Resume का। परफेक्ट, यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं। अब देखो Resume टाइटल यहाँ पे दिख रहा है, बट फिलहाल वैल्यू ऐसे नहीं दिखनी चाहिए, ठीक है। तो हमारे पास Resume के अंदर Resume हमारी वैल्यू मिल गई। अब हमें Resume टाइटल सबसे पहले देना है, तो हम यहाँ पे Resume टाइटल दे देते हैं और ऑल्ट जेड दबा के हम सारे कोड को एक स्क्रीन में कर लेते हैं। यहाँ पे आएंगे हम और यहाँ पे हम लिखते हैं भाई at the rate dollar resume, ठीक है, एट द रेट Resume, और इसके अंदर लिख लेंगे Resume अंडरस्कोर टाइटल। परफेक्ट, ऐसी हमें सभी की वैल्यूज उनको दे देनी है। कॉपी यहाँ से कर लेते हैं, यहाँ पे आकर रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे वेब डेवलपर कंसल्टेंट देख सकते हो लिखा आ गया। फुल नेम, ऐसे फुल नेम में हमें कर लेना है। यहाँ पे हम आते हैं, इसको पेस्ट करते हैं और यहाँ पे फुल नेम कर देते हैं, ठीक है। ऐसे यहाँ पे ईमेल, ईमेल आईडी कर देते हैं। सेम इसी तरीके से यहाँ पे ऑब्जेक्टिव कर देते हैं, ऑब्जेक्टिव, ओके। यहाँ पे मोबाइल नंबर कर देते हैं, मोबाइल अंडरस्कोर नंबर, सेव कर दिया हमने यहाँ पे। देन इसके बाद डेट ऑफ बर्थ। अब डेट ऑफ बर्थ को लिखने का, देने का तरीका थोड़ा अलग होगा। यहाँ पे हम डी ओ बी लिखते हैं, डी ओ बी, और इसको हम रैप कर लेते हैं अपने डेट फंक्शन में। इसको हम एक स्पेसिफिक तरीके से दिखाएंगे तभी ये दिखेगा। अगर मैं इसको ऐसे यहाँ पे दिखाऊं और यहाँ पे रिफ्रेश करूं तो देखो ये तो सब दिख रहा है, ऑब्जेक्टिव नहीं दिख रहा है, ऑब्जेक्टिव अच्छा ठीक है, समझ गया। ये वैल्यू के अंदर डाल रखा है ना, ये तो एक टेक्स्ट एरिया है। टेक्स्ट एरिया को वैल्यू के अंदर नहीं डालते, टेक्स्ट एरिया को इसके अंदर डालते हैं। ये क्लोज होता है ना क्योंकि, हम्म ठीक है। यहाँ पे हम आके इसे पेस्ट कर देते हैं, रिफ्रेश, आगे हमारा ऑब्जेक्टिव। अब डेट ऑफ बर्थ का हम देखो क्या करेंगे। यहाँ पे D D M M Y Y format लिखा भले है, पर ये जब सबमिट करते हैं तो ये Y Y M M D D format में मिलता है। तो हम इसी फॉर्मेट में इसको यहाँ पे शो करेंगे तभी ये वैल्यू को रीड करेगा। अब यहाँ पे हमें सिंपली क्या करना है, तो यहाँ पे हमने जो डेट करके यहाँ पे बनाया है इसके अंदर हमें, अब क्योंकि ऑलरेडी एक स्ट्रिंग है, हम इसे स्ट्रिंग फॉर्मेट में यूज कर रहे हैं, टाइम स्टैम्प है, तो हमें यहाँ पे बस फॉर्मेट देना है। हमें यहाँ पे फॉर्मेट देना है कैपिटल वाई स्मॉल एम और डी, ठीक है, इस फॉर्मेट में देना है। हम रिफ्रेश करेंगे, देखो वन वन नाइन्टी सेवेंटी यहाँ पे आ गया, पर हमने डेट ऑफ बर्थ ये नहीं दी, दिए क्या डी एम वाई।
एक बार हम इको करा लेते हैं कि आखिर ये क्या दिख क्या है यहाँ पे, है ना। कॉपी यहाँ पेस्ट करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, zero one zero one ninety seventy. क्यों Resume D O B ऐसा क्यों दिखा रहा है? अच्छा, डी ओ बी के अंदर ये सिर्फ ऐसे स्टोर हो गया, हमने डी ओ बी को कन्वर्ट नहीं किया ना, इसका मतलब उसमें। हम्म, कोई दिक्कत नहीं है, हम स्ट्रक्चर में जाते हैं और डी ओ बी को यहाँ पे चेंज कर लेते हैं। डी ओ बी से हम डी ओ बी को हम पूरा वैसे कर लेते हैं, इंट वार कैरेक्टर कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ट्वेंटी लेंथ कर देते हैं, ठीक है, इसे यहाँ से सेव कर देते हैं। तो अब कहाँ गया हमारा ये नाइनटीन नाइनटी नाइन, तो अब ठीक है, ठीक है, तो हम इसे डायरेक्ट भी दिखा सकते हैं, अब हमें ये करने की जरूरत नहीं है। तो ये चीज़ कोई नहीं, दिक्कत है, हमने पहले ही गलती कर दी थी, कोई बात नहीं, अब इसे सुधार लेते हैं। तो हम इसको यहाँ पे रिज्यूम पे चले जाते हैं और इसको डी ओ बी ऐसे यहाँ पे रहने देते हैं। अब ये हमें ऐसे डेट फॉर्मेट करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट दिख जाएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे D D M M Y दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे भी ऐसा है। अगर मैं यहाँ पे सब में जाके करूँ, मंथ है ज़ीरो सेवन फोर्टीन ये लिख दूँ, ठीक है, तो ये भी स्ट्रिंग हो गया है, ठीक है, ओके, ठीक है। अब देखो, अब देखते हैं यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो देखो fourteen seven nineteen ninety nine आ गया। तुम यहाँ पे क्लिक करके अपने डेट चुन सकते हो जो भी तुम चुनना चाहो, ठीक है। ये हमारा मोबाइल नंबर हो गया, यहाँ पे जो शो हो रहा है, राइट, ठीक है। मोबाइल नंबर को भी हम वार कैरेक्टर कर लेते हैं। ये अजीब तरीके इंटीजर उसके एक्चुअली वो क्योंकि एक स्ट्रिंग के फॉर्म में आ रहा है, वो एज एन इंट स्टोर हो रहा है यहाँ पे, है ना। तो ये बहुत सारी गलती हमने कर ली है ना, नहीं करनी चाहिए थी हमें, पर ठीक है, क्या कर सकते हैं। इसको भी ट्वेंटी कर देते हैं, थोड़ा बड़ा रहेगा, ठीक रहेगा। सेव किया हमने और यो मोबाइल नंबर भी अब हमारा सही स्टोर होगा, बट फिलहाल तो ऐसे ही स्टोर हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मेल, हिंदू, जेंडर, ये सब हम देख लेते हैं कैसे करेंगे। यहाँ पे हम सिंपली आते हैं, अब ये जेंडर पे सबसे पहले आते हैं, ठीक है। हम अब लिखते हैं भाई कि इफ, यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर इस्तेमाल कर लेते हैं, डॉलर रिज्यूम अगर इक्वल इक्वल है किसके, मेल के, ठीक है, रिज्यूम जो इक्वल इक्वल है अगर मेल के, तो क्या करना है, तो हमें यहाँ पे सिलेक्टेड लिखना है, नहीं तो कुछ नहीं लिखना है। सेम यही चीज़ हमें फीमेल और ट्रांसजेंडर के लिए भी कर लेनी है। मैं इसे कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। सेम यहाँ पे भी पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। यहाँ पे लिख देंगे हम फीमेल, यहाँ पे लिख देंगे हम ट्रांसजेंडर। परफेक्ट। सेम ऐसे हम रिलीजन्स के लिए भी कर लेते हैं। यहाँ पे हम लिख लेंगे रिज्यूम का यहाँ पे जेंडर चेक करना है ना, वैसे रिज्यूम तो एक एरे है, ऐसा कुछ। इसको कॉपी कर लिया हमने, इसको आगे इसके आगे पेस्ट कर दिया, सेम इसके आगे भी हमने पेस्ट कर दिया, ये जेंडर जेंडर हो गया, ठीक है। ऐसे हमें रिलीजन क्लिक करना है तो इसके आगे हम पेस्ट कर लेंगे और यहाँ पे लिख लेंगे रिलीजन, ठीक है। रिलीजन अगर इक्वल है हिंदू के तो ये दिखे, अन्यथा ये दिखे। तो इस पूरे चीज़ को मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक, कॉपी, यहाँ पेस्ट, यहाँ पेस्ट, यहाँ पेस्ट। ऐसे यहाँ पे हिंदू है, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ मुस्लिम, ऐसे मैं लिख लेता हूँ सिख, ऐसे मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे Christian, C H R I S T I A N, Christian, ठीक है। तो ये हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। अब अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँ, देखो ये ऑलरेडी सिलेक्टेड है। वैसे तो ऑलरेडी सिलेक्टेड है, पर अगर तुम इंस्पेक्ट में जाओगे तो देखोगे यहाँ पे आ, क्या कहते हैं, हमारा ये सिलेक्शन है और ये जो हमारा सिलेक्शन है देखो सिलेक्टेड यहाँ पे लिखा आ रहा है, ठीक है, परफेक्ट। तो अब हम सेम ऐसा इसके लिए भी कर लेंगे नॉन इंडियन और इंडियन के लिए। तो यहाँ पे नेशनैलिटी दिखानी है मुझे, तो नेशनैलिटी दूंगा मैं, नेशनैलिटी जो है हमारी वो अगर इंडियन है तो सिलेक्टेड दिखाना है, ठीक है। इसको यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। नेशनैलिटी अगर नॉन इंडियन है तो ये दिखाना है, परफेक्ट। मैरिटल स्टेटस के साथ भी सेम ऐसा ही है। हमें आप लिखना है भाई कि मैरिटल स्टेटस का कीवर्ड हमने क्या लिखा है, M A R I marital status, ठीक है, सेम है। मैरिटल स्टेटस जो है अगर मैरिड है तो ये दिखाना है सिलेक्टेड, और नहीं है तो ब्लैंक। इसी को हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और नीचे पेस्ट कर देते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पे मैरिटल है, मैरिड है, यहाँ पे इसको सिंगल लिख देते हैं, ऐसे यहाँ पे इसको लिख देते हैं डाइवोर्स्ड, डाइवो D I V O R C E D, divorce, ठीक है। यहाँ पे हम वैल्यू लिख लेते हैं। अब हॉबीज़ के अंदर हम अपनी वैल्यू लिख लेते हैं कुछ इस तरीके से, डॉलर रिज्यूम हॉबीज़, ये हॉबीज़ आ गई हमारी। और लैंग्वेजेस नोन के अंदर भी हम लिख लेते हैं अपना यहाँ पे सिर्फ लिखना है हमें लैंग्वेजेस। परफेक्ट। एड्रेस के अंदर हम अपना लिख लेते हैं भाई एड्रेस, experience, ये सब रहने देते हैं फिलहाल के लिए। हम यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, देखो तो हमारा सारा डेटा आ चुका है जैसा हमने यहाँ पे क्रिएट किया था। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक्सपीरियंसेस और ये जो दिख रहे हैं फिलहाल ये ब्लैंक है। ठीक है, फिलहाल इनकी कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि ये दूसरे टेबल में हमें स्टोर कराना है। ठीक है, ठीक है, तो ये तो अलग-अलग टेबल में स्टोर होगा, तो इनको हम अलग-अलग टेबल में कराएंगे। अब ये सेव रिज्यूम जैसे है तो इसको अपडेट रिज्यूम कर देते हैं हम नीचे जाके। आ, सबसे नीचे आते हैं, सबसे नीचे प, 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 ओके, सेव को हम यहाँ पे कर देते हैं अपडेट रिज्यूमे। यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं, अपडेट रिज्यूमे हो गया। ठीक है, परफेक्ट। यहाँ पे हो गया हमारा web developer consultant, resume title, ये नेम हो गया, ईमेल हो गया, ऑब्जेक्टिव, मोबाइल नंबर, सिंगल, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो सब कुछ यहाँ पे बढ़िया से हो गया। इसके अंदर अब क्या करना है, तो इसके अंदर अब ऐड experience और ऐड education सबको डायनामिक तरीके से दिखाना है। फिलहाल ये डायनामिक तरीके से नहीं दिख रहे। ठीक है, तो चलो देख लेते हैं इसको कैसे करेंगे हम। तो यहाँ पे education और skills और ये, ये सब बने हुए हैं ऑलरेडी, हमें बस डेटा फेच करना है वहाँ से, राइट। तो मैं काम करता हूँ, ऊपर जाता हूँ और यहाँ पे वेरिएबल बना लेता हूँ भाई कि <clears throat> ये हमारा हो गया एक्सपीरी, एक्सपी, एक्सपीज लिख लेते हैं, एक्सपीज, और इसमें क्वेरी चला लेते हैं सेम ये वाली डीबी, इसको कॉपी कर लेते हैं ना, कॉपी यहाँ पे लिख लिया हमने select all from experience, spelling एक बार चेक कर लेते हैं, E X P experience, experiences, spelling गलत हो सकती है, ठीक है, तो उसका कोई दिक्कत नहीं, गूगल कर लेना यार सही स्पेलिंग, अब इतना मैं डिटेल में थोड़ी जाऊंगा स्पेलिंग्स के। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा experience है, स्लज मैच होना चाहिए, स्लज तो खैर मैच नहीं होगा, मैं स्लज तो यहाँ पे दिया ही नहीं हुआ है क्योंकि हमें मैच करनी है आईडी। ठीक है, तो हम इसको यहाँ से पूरे को हटा देते हैं, where select all from experience. अब यहाँ पे क्या है रिलेशन, यहाँ पे रिज्यूम आईडी का रिलेशन है, तो हम लिखेंगे वेयर resume अंडरस्कोर आईडी जो है वो इक्वल है किसके, डॉलर रिज्यूम आईडी के। परफेक्ट। तो यहाँ पे एक्सपीज में हमें एक ऑब्जेक्ट मिल जाएगा, हम इसको एक्सपीज फिर से लिखेंगे और इसको लिख के एक्सपीज फेच ऑल लिख लेंगे और इसके अंदर वन पास कर देंगे ताकि हमें एसोसिएटेड एरे दे। सेम ऐसा हमें एजुकेशनल Skills के साथ भी करना है। हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं इसे, नीचे पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे एजुकेशन का शॉर्ट फॉर्म एजूज लिख देता हूँ मैं। सेम यहाँ पे भी एजूज लिख दिया मैंने, यहाँ पे भी एजूज लिखना पड़ेगा मुझे, और एक्सपीरियंसेस की जगह यहाँ पे लिखना पड़ेगा एजुकेशंस, एजुकेशंस। बाकी सब सेम है, रिज्यूम आईडी दोनों में कॉमन है। यहाँ पे हम इसको कॉपी करते हैं। अब हमें एक और चीज़ चाहिए, हमें चाहिए Skills. ठीक है, तो मैं लिखता हूँ Skills. Skills को हम पूरा लिख सकते हैं, छोटा वर्ड है, Skills, और सिलेक्ट ऑल फ्रॉम Skills. ठीक है, तो हमने यहाँ पे Skills, Education और एक्सपीरियंसेस तीनों को यहाँ पे गेट कर लिया है। फिलहाल के लिए तीनों ब्लैंक है, राइट, बट हम इसमें क्या करते हैं, हम ब्लैंक ही छोड़ते हैं फिलहाल के लिए। नीचे की तरफ आते हैं, हम इसको लूप में पहले चलाते हैं, ठीक है, रीड करवाते हैं कि भाई नीचे शो कहाँ होगा ये। और हम यहाँ पे आते हैं, ये हो गया हमारा वेब डेवलपर डोमिनोज न्यू दिल्ली, ठीक है, ये हो गया हमारा एक्सपी का, ये शायद है ना, हम्म, यहाँ पे experience का है, यहाँ पे हमें लूप में चलाना है। तो यहाँ पे मुझे एक ही ब्लॉक चाहिए, तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ, सेव करता हूँ और यहाँ पे लूप बना देता हूँ भाई PHP if, sorry for each, या इफ लिखते हैं पहले, इफ अगर एक्सपीज है, if dollar एक्सपीज है तो चले, एल्स ये चले, और अगर एक्सपीज है तो लूप चले फॉर ईच, ठीक है, dollar XPs as dollar XP, कुछ इस तरीके से, ठीक है। और अगर नहीं है तो यहाँ पे भी हम इसी को पेस्ट कर देते हैं, पर थोड़े अलग तरीके से। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, अब देखो एक ही यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे हम लिख देंगे I am fresher, और नीचे वाली चीज़ों को हटा देते हैं यहाँ से। If you have experience you can add it, ठीक है। यहाँ पे आके रिफ्रेश कर देते हैं, if you have experience you can add it, by default ये रहेगा और इसको हम क्लोज नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ से ये कट करने वाला बटन भी यहाँ से हटा देते हैं, रिफ्रेश, और इसको कोल ट्वेल्व दे देते हैं बाय डिफॉल्ट।
यार ठीक है, मुझे नहीं लगता इसको ऐसे देने की ज़रूरत है, ठीक है ऐसे भी ठीक है। तो I am fresher यहाँ पे लिखा आ रहा है और सेम ऐसा हम education के साथ करेंगे। और चलो ठीक है, कर लेते हैं जल्दी से। या पहले <clears throat> ठीक है, तो हमने ऐसा कर लिया, बट इनकेस मान लो अगर इसके अंदर डेटा है तो क्या करना है, हमें एक्सपीस को दिखाना है यहाँ पे, राइट। एक्सपीस को इसके अंदर हमें दिखाना है। अब कैसे दिखाएंगे, तो यहाँ पे जैसे वेब डेवलपर कंसल्टेंट यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे पहले, तो यहाँ पे हमें हमारी जो एक्सपी के अंदर क्या है, एक्सपी एक्सपी एक्सपीरियंसेस पोजीशन दिखानी है यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे हमें एक्सपी स्क्वायर ब्रैकेट, इसके अंदर हम लिखना है पोजीशन, कि भाई पोजीशन को यहाँ दिखाना है, ठीक है, परफेक्ट। और इसी के साथ हमारी कंपनी हो गई, तो कंपनी हमें कहाँ दिखानी है, कंपनी हमें दिखानी है यहाँ, कि भाई ये हो गई कंपनी डॉलर एक्सपी कंपनी, ठीक है, ये कंपनी हो गई। अब कब से कब तक क्या स्टार्टेड और एंडेड वो कहाँ दिखाना है, तो यहाँ दिखाना है, dollar XP started and same इसका कंकेटिनेट कर लेते हैं, यहाँ पे हाइफन एक लगा देते हैं और इसके आगे लिख देते हैं dollar XP ended, perfect. Then यहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन लिख देंगे डॉलर एक्सपी और इसके अंदर हम लिख देंगे job job underscore desk, perfect perfect. तो ये हमारा वैसे ही दिखना चाहिए जैसे हम एज्यूम करने के दिखेगा, वो हम चेक कर लेंगे जब हम ऐड करेंगे। तो फिलहाल के लिए ये हो गया हमारा ऐसा, ठीक है। अब ये सेम चीज हम क्या करेंगे, सेम चीज हम उसके लिए करेंगे education के लिए। तो मैं एक काम करता हूँ, पूरे को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और education में चला जाता हूँ। education, ये रहा हमारा education, और इसके अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं फॉर एग्जाम्पल पर्पसेस। और यहाँ पे I am fresher लिखा हुआ ना, इसके लिए लिख देते हैं I have no education, ठीक है। If you have education you can add it, simple सा ऐसा रखते हैं। और बाकी तो ऑलमोस्ट दोनों ही यूआई में सेम ही है, मतलब कुछ कुछ चीज़ें चेंज है। अब जैसे यहाँ पे एक्सपीज लिखा हुआ है ना, यहाँ पे इसकी जगह हम लिखेंगे एडूज, ठीक है, तो यहाँ पे लिख लेंगे एडूज। बाकी हमें हर जगह एक्सपी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लूप के अंदर जो ये वेरिएबल क्रिएट हुआ है लूप के अंदर ही एक्सेसिबल होता है, तो ऊपर वाला एक्सपी नीचे वाला एक्सपी अलग अलग होगा। तो यहाँ पे अब हम education पे आ जाते हैं एक बार, और education के अंदर हमारा है कोर्स सबसे पहले, तो यहाँ पे लिख देते हैं भाई कौन सा कोर्स है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे है इंस्टीट्यूट, यहाँ पे हम लिख देते हैं institute, I N S T I T U T E, ठीक है। हमें यहाँ पे ये डेट देने की ज़रूरत नहीं है, एक्चुअली हमें ये देने की ज़रूरत है पर यहाँ नहीं, नीचे, राइट, नीचे दे रहे हैं ना, पास्ट कंप्लीटेड, ठीक है। आ, इसको हम दे देते हैं यहाँ से कट, इसको चिपका देते हैं यहाँ पे, ठीक है। I think ये ऐसा ही है। और I have no education, if you have education can add it, ठीक है। यहाँ पे बुक का आइकन आना चाहिए, स्मॉल टेक्स्ट पीपीपी, परफेक्ट। यहाँ पे बिल्डिंग की जगह बुक का आइकन आना चाहिए, ठीक है। हाँ, बाकी सब सेम है, एडूज एडूज, ठीक है। तो हम यहाँ से अब इसको हटा देते हैं, इसकी भी हमें ज़रूरत नहीं है। अब सेव कर दिया हमने, यहाँ पे हम रिफ्रेश कर देते हैं। अब देखोगे यहाँ पे भी I have no education लिखा हुआ है, I am fresher लिखा हुआ है, और यहाँ पे basic knowledge in computer science basic ये सब लिखा हुआ है। अब इसको भी हम कर लेंगे, Skills का भी। Skills का हम खुद करते हैं क्योंकि मुझे लगता है उसमें ऐसे कॉपी पेस्ट की जरूरत है, बहुत ही सिंपल उसका लॉजिक होगा। तो मैं सिंपली PHP लिखता हूँ, फिर से PHP स्टार्ट लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ if dollar skills अगर है तो ठीक है, एल्स ये दिखना है, अगर है तो क्या करना है भाई, अगर है तो लूप चलाना है, फॉर ईच डॉलर skills को एज डॉलर स्किल दिखाना है, ठीक है, यहाँ पे। और एल्स नहीं है तो यहाँ पे दिखाएंगे मैसेज कि भाई Skills नहीं है कोई ऐड, ठीक है। इनमें से किसी एक को उठा लेते हैं, यहाँ चिपका देते हैं, और यहाँ पे सिंपली हमें एक ही चीज़ प्रिंट करनी है बस, स्किल, और तो कुछ है नहीं इसमें। स्किल के अंदर जो स्किल है उसे यहाँ पे दिखा देना है। एल्स क्या है कि भाई एल्स का हिसाब किताब ऐसा है कि यहाँ पे लिख देना I have no skills, I have I have no skills, ठीक है। उसको यहाँ से हटा देना, क्रॉस करने के बटन को सेव कर देते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आके रिफ्रेश कर देते हैं, ठीक है। नीचे वालों को हटा देते हैं अब हम, इनकी इनकी भी ज़रूरत नहीं है। रिफ्रेश किया हमने, अब देखोगे I have no skills, ठीक है, I have no education, I am fresher. तो यहाँ पे ऐड न्यू का बटन है, यहाँ पे ऐड न्यू कर सकते हैं हम। तो ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद देखो तो ये पॉपअप आता है जहाँ जिसके थ्रू हम education और experience और skills को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये हमने पिछले से पिछले वीडियो में बनाया था क्रिएट वाले में, जब हम रिज्यूम क्रिएट कैसे करते हैं ये देख रहे थे। अब सिंपली यहाँ पे हमें ऐड करने का फंक्शंस बनाना है और यहाँ पे resumes हमारे ऐड होने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं कैसे करेंगे इस चीज़ को। हम यहाँ पे सबसे पहले इस वाले पे जाते हैं ऐड ऐड experience पे। यहाँ पे हमने, मैं लिख देता हूँ भाई PHP डेवलपर हूँ मैं, ठीक है, PHP डेवलपर हूँ, कितना साल हो गया मुझे PHP डेवलपर हो गया टू पॉइंट, ऐसे लिख देते हैं ना, टू इयर्स प्लस, ठीक है, या two plus years, two plus years ऐसे लिख सकते हैं। यहाँ पे लिख देते हैं भाई कोडिनेक्स क्लाउड प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, इस कंपनी में कब से स्टार्ट किया था भाई, अब कुछ भी डेट लिख सकते हो, लिख दो मई 2021, लिख दो यहाँ पे करेंटली वर्किंग, ठीक है, currently working. Job job description में यहाँ पे लिख देते हैं कि development and development of new products and maintenance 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 management and fixes in already developed projects, ठीक है, ऐसे लिख देते हैं, कुछ भी लिख सकते हो तुम, तुम्हारे ऊपर है। अब ऐड experience पे क्लिक करते हैं, अब देखो तो ये रिडायरेक्ट हो गया add experience dot action dot P H P पर। ये चीज़ भी हमने तभी की थी, अगर तुमने वीडियो नहीं देखी तो प्लेलिस्ट में जाके पहले वो देखो, तुम डायरेक्ट इस पे जंप मत करो, ठीक है, add experiences dot action dot P H P. अब इसके बाद हम यहाँ पे जाते हैं और एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं, एक एक्शन फाइल क्रिएट कर लेते हैं। आ, क्या नाम रखा हमने, ऐड experience. मैं इसको कॉपी कर लेते हैं, काम करता हूँ और यहाँ पे आके रीनेम करता हूँ, यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे मैंने क्रिएट कर लिया, ठीक है। अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं पहले देख लेता हूँ कि हमें क्या-क्या मिल रहा है, ठीक है। Print underscore R dollar underscore post, save किया हमने यहाँ पे, यहाँ पे रिफ्रेश किया, कंटिन्यू, तो देखोगे undefined variable dollar post, okay, dollar underscore post, save किया हमने यहाँ पे, फिर से यहाँ पे रिफ्रेश किया तो देखो पोजीशन मिल रहा है भाई, कंपनी मिल रहा है, स्टार्टेड एंडेड मिल रहा है, development of new products and management मिल रहा है, पर हमें ये नहीं मिल रहा कि किस सीवी में ऐड करना है। सीवी आईडी तो हमने भिजवाई नहीं, सबसे जरूरी चीज़। तो हम बैक आते हैं वापस से और ओके इसको क्यों खोल दिया, मिनिमाइज करते हैं। यहाँ पे वापस जाते हैं अपडेट रिज्यूमे पे, और जहाँ पे ऐड न्यू का हमने नीचे पॉपअप बना रखा है ना, ये ऐड न्यू जॉब रोल का, ये रहा फॉर्म, ये रहा फॉर्म। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम बाकायदा resume input type hidden name resume ID, ठीक है, और यहाँ पे वैल्यू दे देते हैं डॉलर रिज्यूम आईडी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा परफेक्ट। ये ऐसा हम स्लज के साथ भी कर सकते हैं, राइट, स्लज ज़्यादा ठीक रहेगा, ठीक है। तो रिज्यूम स्लज, यहाँ पे स्लज दे दिया हमने, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे हम ऐड experience से भी जाते हैं फिर से, और यहाँ पे ऐड कर लेते हैं भाई मई 21 करंटली वर्किंग। अरे यार जॉब डिस्क्रिप्शन कहाँ से उठाएं हम, कहीं से भी ला लेते हैं, PHP developer job description, यहाँ से इतना कॉपी कर लेते हैं। ओके, यहाँ पेस्ट कर देते हैं, ऐड experience पे क्लिक कर देते हैं। आप देखोगे तो यहाँ पे स्लज भी मिला है और बाकी सारी डिटेल्स भी मिली है। तो हम स्लज के थ्रू इंसर्ट करा सकते हो। तुम चाहो तो आईडी भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, बट स्लज के मैच होने के चांसेस बहुत ना के बराबर हैं, तो मैं स्लज यूज़ कर रहा हूँ। तुम चाहो तो ये भी चेक कर सकते हो स्लज क्रिएट करते वक्त कि भाई डेटाबेस में ऑलरेडी ये स्लज है तो नहीं, अगर है तो वापस से क्रिएट कर लो, ये लूप में चलेगा। ये चीज़ तुम बना सकते हो, पर मैं फिलहाल के लिए छोड़ रहा हूँ। यहाँ पे हम जाते हैं, हेडर हो गया हमारा अपडेट रिज्यूमे, ठीक है। तो हम यहाँ पे चले जाते हैं, ऐड experience हो गया, update profile, verify, send, create resume, create resume, create resume, action dot P H P, function, update resume, add experience, add experience dot P H P, ये रहा, ठीक है। तो हम इसको यहाँ पे सेव करते हैं, देन हम जाते हैं, अब हमें ऐड करना है, राइट, तो हम यहाँ पे जाते हैं अपने अपडेट, ठीक है, हम काम करते हैं एक रजिस्टर कहाँ गया हमारा, register dot action dot P H P, register क्या रहा हूँ अभी जो हमने क्रिएट किया था क्रिएट रिज्यूमे, इसी का पैटर्न यूज़ करेंगे यहाँ पर। हम कंट्रोल ऑल करके कॉपी कर लेते हैं इसे और ऐड experience पे यहाँ पे जाके पेस्ट कर देते हैं, सबसे ऊपर का ये हटा देते हैं, ओके ओके। तो हमारे डॉलर पोस्ट हो गया और यहाँ पे अब ये फुल नेम वुल नेम इतना सारी चीज़ें तो चाहिए नहीं हमें ऐसे, ठीक है। तो एक काम करते हैं हम, ओके, तब हम वापस यहाँ पे आ जाते हैं ऐड experience में। अब हमें इतनी सारी चीज़ें तो नहीं चाहिए, हम ऑल्ट जेड दबा देते हैं और हमें कुछ ही चीज़ों को यहाँ पे देखना है कि वो है कि नहीं इसमें, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो होगी स्लज, कि भाई स्लज है, है, है ना चाहिए, होना चाहिए इसमें स्लज, ठीक है। स्लज के बाद पोजीशन होना चाहिए, ठीक है। पोजीशन के बाद कंपनी होनी चाहिए कि कंपनी के अंदर कंपनी मतलब कंपनी का डेटा है कि नहीं, कंपनी होनी चाहिए। कंपनी के बाद हमारा स्टार्टेड और एंडेड होना चाहिए कि भाई कब स्टार्ट हुआ कब खत्म हुआ, स्टार्टेड और एंडेड, ठीक है। ये हो गया स्टार्टेड और एंडेड। अब जॉब डेस्क हो गया हमारा and dollar post job desk होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जॉब डेस्क। तो ये सभी चीज़ें हमारी आ गई हैं लगभग लगभग, और ये कॉलम्स हैं, वैल्यूज हैं, ये पोस्ट एक एक करके लूप में चलेगी और फिर ये हमारी क्वेरी बन जाएगी, राइट। एक बार हम देख लेते हैं कि क्या क्वेरी बनती है। हम यहाँ पे आते हैं, इसको यहाँ पे डाया कर देते हैं और यहाँ पे इसको इको कर लेते हैं, इको डॉलर क्वेरी, कि आखिर क्वेरी बन क्या रही है। सेव करते हैं इसको यहाँ पे, देन रिफ्रेश करते हैं। ओके, तो ऊपर हमने डाया कर रखा है, इसको हटाना पड़ेगा जिस तरीके से। रिफ्रेश, तो इंसर्ट इनटू resumes, resumes में नहीं इंसर्ट करना हमें, हमें इंसर्ट करना ये एक्सपीरियंसेस पे, ठीक है। एक्सपीरियंसेस इसको यहाँ से कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट। ये एक्सपीरियंसेस हो गया, ये कॉलम्स वैल्यूज हो गई और रिफ्रेश करते हैं तो स्लज तो पहली बात इसमें है नहीं, है ना। स्लज तो हम टारगेट करने के लिए यूज कर रहे हैं कि भाई सीवी जो है वो है कि नहीं, पर हमने यहाँ पे हम स्लज से नहीं कर सकते क्योंकि हमें स्लज से अब क्या करना पड़ेगा, हमें अब रिज्यूम गेट करना पड़ेगा, फिर इसकी रिज्यूम आईडी से हम ये कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पे देखो रिज्यूम आईडी हमने डाल रखी है, हमें यहाँ पे स्लज डाला होता तो हम इस चीज़ को स्लज के थ्रू कर सकते, पर हमें रिज्यूम आईडी के थ्रू करवाना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आ, हम यहाँ पे जाते हैं बैक और यहाँ पे कर लेते हैं refresh, add new web developer consultant Codex cloud, copy paste, add experience, ठीक है। तो अब देखो अभी भी स्लज आ रहा है, अरे यार मैंने चेंज तो किया नहीं। अपडेट रिज्यूम, और बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है नहीं बार बार ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को चेंज करना, बट क्या कर सकते हैं। Resume आईडी, resume आईडी, ठीक है। और यहाँ पे जाते हैं, रिफ्रेश कर दिया हमने, ठीक है। यहाँ पे ऐड न्यू पे जाते हैं, ये किया हमने, ये किया हमने, ये किया हमने, ये किया और ये कर दिया ऐड एक्सपीरियंसेस।
अच्छा हमने यहाँ पे स्लज के लिए वो लगा रखा है ना, हम्म, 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 स्लज। तो डेवलपमेंट यही है, फ्रस्ट्रेशन वाला काम है। जब ऐसी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बार बार ऑकर होती हैं तो तुम्हें लगता है कि यार मेरा सर दर्द हो रहा है, मैं क्यों कर रहा हूँ ये, बहुत इरिटेशन होती है। And I can understand it, it's totally normal. ठीक है, यहाँ पे ऐड न्यू पे जाते हैं, फिर से करते हैं। पता नहीं मैं कितनी बार कर चुका हूँ सेम चीज़ है ना, फिर भी वर्क नहीं कर रहा, क्या हो गया। Job desk resume underscore I D, resume underscore I D, यहाँ पे बस आई डी लिखा हुआ है हमने, रिज्यूम अंडरस्कोर आई डी, ठीक है, ओके फाइनली। ठीक है, तो insert into experiences, resume ID, position, company, started, ended, job desk, sludge नहीं चाहिए हमें, स्लज क्यों मिल रहा है हमें? आ, अच्छा यहाँ पे हम डाल रहे हैं ना, हमें ये सब नहीं कराना है, इसको हम हटा देते हैं यहाँ से, रिफ्रेश, ठीक है, और इसको भी नहीं कराना हमें, इसको भी हम हटा देते हैं, रिफ्रेश। तो यहाँ पे वैल्यूज देखो कैसे गई है, रिज्यूम के अंदर टू गई है वैल्यू, और हम इसको क्या करते हैं यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे ये तो ठीक है, ये इंटीजर वैल्यू है, ये स्ट्रिंग की तरह जा रही है, तो ये, अ, बिट फॉर्मेट में स्टोर होगी, जो कि हम नहीं चाहते हैं। बाकी PHP डेवलपर ये ठीक है, ये ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, सब ठीक है, सब ठीक है, बस हमारा ये जो है, अ, रिज्यूम आईडी ऐसी नहीं जानी चाहिए, ठीक है। तो हम चलो इसको देख लेते हैं कैसे करेंगे। हम यहाँ पे सिंपली आते हैं और इसको पॉप कर लेंगे इसमें से, ठीक है। यहाँ पे हम लिख लेंगे भाई ये है रिज्यूम आईडी, ठीक है, और इसको हम क्या करेंगे, आ, शिफ्ट होता है, शिफ्ट, ठीक है। तो देखो position, company, started, ended, job description, देखो अब रिज्यूम आईडी यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ठीक है, परफेक्ट। रिज्यूम आईडी हम अलग से पास कराएँगे। तो यहाँ पे नीचे आ जाने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे भाई कि जो कॉलम्स हैं उनमें एक और ऐड करना है, क्या, रिज्यूम अंडरस्कोर आईडी, ठीक है, और जो वैल्यूज हैं उसमें भी ऐड करना है, वैल्यूज में ऐड करना है डायरेक्ट, रिज्यूम आईडी, परफेक्ट। यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, देखो पोजीशन रिज्यूम आईडी और टू एक्सपी डेवलपर और एंड में टू, परफेक्ट, परफेक्ट तरीके से हमारा क्वेरी बन गया, ठीक है। तो इस चीज़ का हम फंक्शन भी बना सकते थे वैसे देखा जाए तो, बट ठीक है, आ, ऐसे भी करने में मज़ा आ रहा है, ऐसे में ज़्यादा अच्छे समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ हमने कर ली और, अ, मेरे ख्याल से हम्म, ये रिज्यूम आईडी हो गया हमारा, और ये हो गया क्वेरी इंसर्ट इनटू एक्सपीरियंसेस, एक्सपीरियंसेस ठीक है, कॉलम्स वैल्यूज ठीक है, एक क्वेरी हम इसको यहाँ से हटा देते हैं, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है अब, इसको कर देते हैं कमेंट, इसकी भी ज़रूरत नहीं है हमें अब। और अगर हो जाता है ऐड तो हमें माई रिज्यूम्स पे नहीं, हमें ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे देखो दिक्कत ये होगी कि हमने तो भाई स्लज पास किया था और उसी के हिसाब से सब सोच रहे थे, पर हमने डेटा टेबल में रिज्यूम आईडी स्टोर कर रखी है, अब सब कुछ उसके हिसाब से बदलना पड़ जाएगा। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे कर लेते हैं हमारा अपडेट रिज्यूम है ना, ठीक है, अपडेट रिज्यूम, ठीक है, अपडेट रिज्यूम पे रिडायरेक्ट हो जाए अगर जनरेट हमारा अपडेट हो गया तो। और यहाँ पे रिज्यूम इक्वल टू आईडी लिख लेंगे। एक काम करते हैं ना, हम स्लज भी मंगवा लेते हैं साथ में, है ना। तो यहाँ पे dollar post dollar post sludge ऐसे दे देते हैं कि भाई डॉलर पोस्ट स्लज यहाँ पे मिल जाए तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है, परफेक्ट। और साथ ही अगर कोई दिक्कत हो जाती है, एरर वेरर आ जाता है किसी तरीके का, तो भी हमें सेम चीज़ करनी है, हमें यहाँ पे जाना है, इसी पेज पे रिडायरेक्ट कर देना है, इसके केस में भी और इसके केस में भी। हाँ मतलब कोई क्या फ़र्क क्या पड़ता है, सब तो रिडायरेक्ट कर ही देगा। तो मेरे ख्याल से रिज्यूम एडेड ठीक है, हम्म, अगर ये हो गया तो रिज्यूम, हाँ नहीं रिज्यूम एडेड नहीं, education एडेड, education नहीं experience ना, sorry experience, experience added. Please fill the form, ठीक है, अपडेट रिज्यूम ठीक है, ठीक है। तो आई थिंक सब कुछ ठीक है, यहाँ पे वर्क करना चाहिए। हम एक बार बैक चले जाते हैं, हमें कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें स्लज भी साथ में भेजना पड़ेगा। तो हम सिंपली यहाँ पे अपडेट रिज्यूम पे जाते हैं और ये जो हमने बनाया इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं स्लज और यहाँ पे भी हम लिख देते हैं स्लज। और एक और चीज़ हमें चेंज करनी पड़ेगी, इसको भी हमें रिमूव करना पड़ेगा इसमें से, ठीक है। तो आ, हम कहाँ गया हमारा, हम्म, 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 यहाँ पे आते हैं, जैसे हम ये एरे शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है, हमें यहाँ पे लिखना पड़ेगा पोस्ट टू और इसके अंदर हम पोस्ट को स्टोर करा देते हैं, ठीक है। उसके बाद अनसेट कर लेते हैं, किसको अनसेट कर लेते हैं, डॉलर।
आ, ये भी एक तरीका है किसी एरे से किसी एलिमेंट को रिमूव करने का, पर ये हमें रिटर्न नहीं करता। जैसे एरे शिफ्ट में से हम जब पॉप करते हैं तो फर्स्ट एलिमेंट रिटर्न करता है, पर यहाँ से हम स्पेसिफिक किसी एलिमेंट को गायब कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखते हैं पोस्ट और इसके अंदर से हम अनशिफ्ट कर देते हैं किसको, स्लज को, ठीक है, हो गया काम। और नीचे जहाँ हम ये पोस्ट ये लिख रहे हैं यहाँ पे बस हमें टू लिख देना है, ठीक है, हो गया काम, परफेक्ट। चलो अब देख लेते हैं कि ये काम करता है कि नहीं। हम रिफ्रेश करते हैं, education अभी कोई ऐड experience कुछ ऐड नहीं रखा, हम experience यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। कोडिनेक्स क्लाउड मई 21 करंटली वर्किंग, इसको कॉपी मारा, यहाँ पे आके पेस्ट किया, ऐड experience पे क्लिक किया, नीचे की तरफ आया तो देखो experience यहाँ पे ऐड हो गया, ठीक है, परफेक्ट तरीके से हमारे यहाँ पे experience ऐड हो गया, राइट। हाँ, तो इट इज कूल, है कि नहीं। और इसी के साथ हम यहाँ पे डिलीट का भी बना लेते हैं इसको कि भाई डिलीट भी हो जाए, ठीक है। तो डिलीट का भी बहुत बनाना आसान है, हम सिंपली यहाँ पे जाते हैं, लिख देते हैं delete xp dot action dot P H P, ठीक है। और यहाँ पे हम कुछ इस तरीके से ले लेते हैं, ठीक है। और डिलीट का हमने कुछ बनाया क्या पहले कभी, अपडेट प्रोफाइल नहीं, डिलीट का भी हमने कुछ भी नहीं बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्रिएट एक्शन Resume एक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐड एक्सपी को ही यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं, कॉपी और डिलीट एक्सपी के अंदर आके यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ सेट होना चाहिए क्या, यहाँ पे सेट होना चाहिए भाई आईडी सेट होना चाहिए, experience आईडी, ठीक है, बात खत्म। और Resume आईडी भी सेट होना चाहिए, Resume आईडी, ठीक है। बाकी तो कुछ यहाँ पे ज़रूरत है नहीं, तो experience आईडी और Resume आईडी सेट होनी चाहिए बस। और बाकी यहाँ पे हमें इनकी कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। सिंपल सा क्वेरी हमें लिखना है और डिलीट कर देना है, ठीक है। इंसर्ट इनटू experience, इंसर्ट की जगह यहाँ पे हमें एक क्वेरी लिखनी है सिंपल सी, हम उसको चलाएंगे। यहाँ पे लिखेंगे delete, delete from experiences where जो आईडी है वो इक्वल है किसके, या हम इसके अंदर डायरेक्ट लिखना चाहते हैं ऐसे कर्ली ब्रेसेस के अंदर लगा के लिख सकते हैं एसोसिएटिव एरो को, इसके इक्वल है एंड जो रिज्यूमे आईडी है वो इक्वल है किसके, ये सिर्फ पोस्ट आईडी तो चाहिए हमें, और ये पोस्ट नहीं, ये गेट के थ्रू आएगा ना, तो यहाँ पे डॉलर गेट लिख देते हैं, परफेक्ट, ठीक है। तो ये अगर इसके इक्वल है एंड रिज्यूमे आईडी जो है ये दोनों इक्वल होनी चाहिए, राइट। आईडी और रिज्यूमे आईडी दोनों इक्वल है तो डिलीट कर दो। एक क्वेरी रन हुई, फिर यहाँ पे लिख देंगे experience डिलीटेड डिलीटेड, परफेक्ट, ठीक है। बाकी सब सेम रहेगा। आई थिंक और तो कोई दिक्कत है नहीं यहाँ पे। हम्म, स्लज भी चाहिए होगा ना यहाँ पे, स्लज भी भेज देंगे, ठीक है। और पोस्ट टू की जगह यहाँ पे हम पोस्ट कर देते हैं, अब इसमें हमें पोस्ट की ही ज़रूरत है। और ये हो गया हमारा। मेरे को पता थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है, बट वीडियो को बार बार देखना ताकि समझ में आ जाए। और you I think everything is normal. अब हम यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं। ये हमारा डिलीट का बटन है। फिलहाल यहाँ पे कुछ भी नहीं है ढंग से, तो मैं इसको ढंग से कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे ऐड experience पे जाता हूँ और कहाँ गया हमारा, आ, हमारा अपडेट रिज्यूमे, ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे जहाँ पे ऐड एक्सपी हम कर रहे हैं, ठीक, ऐड एक्सपी यहाँ पे ऐड हो गया हमारा। और ऊपर की तरफ हमने दिखाया है skills हो गया, ये education हो गया, ये एक्सपी हो गया, ये रहा, ठीक है। तो ये देखो ये बटन है हमारे क्रॉस का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एंकर टैग लिख लेता हूँ कि भाई कहाँ जाना है तुम्हें, तो तुम्हें जाना है एक्शंस के अंदर आ, डिल delete XP, delete XP dot action dot P H P question mark. सबसे पहले चीज़ तुम्हें चाहिए आईडी, ठीक है। उसके बाद तुम्हें चाहिए एंड लगा के हम और भी पैरामीटर दे सकते हैं, रिज्यूम आईडी, उसके बाद तुम्हें चाहिए स्लज, ठीक है। अब इन सबकी वैल्यू दे देते हैं। सबसे पहले आईडी की वैल्यू दे देते हैं जो कि है डॉलर एक्सपी आईडी, ठीक है। अब हम रिज्यूम की वैल्यू दे देते हैं, रिज्यूम आईडी की वैल्यू दे देते हैं, रिज्यूमे, ठीक है। सेम हमें अब स्लज की वैल्यू दे देनी है, स्लज के साथ भी सेम है, लिख लेते हैं रिज्यूम स्लज, परफेक्ट।
ठीक है, सेव किया हमने यहाँ पे और यहाँ पे आके रिफ्रेश किया। तब देखोगे अगर अब हम क्रॉस पे ले जा रहे हैं तो हमारे पास आईडी ज़ीरो एक्सपीरियंसेस, हमने ऑटो यहाँ पे वो नहीं दिया, ऑटो इंक्रीमेंट इसे नहीं दिया, हम ऑटो इंक्रीमेंट इसे दे देते हैं। हमने गलती से एडजस्ट प्रिविलेज पे क्लिक कर दिया, ठीक है, ओके। तो आई थिंक अब ठीक है, रिफ्रेश करते हैं और आप देखते हैं अब यहाँ पे हम ले जा रहे हैं तो देखो आईडी नीचे वन, resume आईडी टू, स्लज दिख रहा है हमें, ठीक है। तो सब कुछ हमें दिख रहा है, परफेक्ट। हम देखते हैं डिलीट होता है कि नहीं, हम इसे डिलीट करते हैं तो देखो डिलीट हो गया, पर यहाँ पे पॉपअप मैसेज नहीं दिखा कि भाई डिलीट हो गया, ऐसा क्यों? डिलीट एक्सपी, इसके नीचे ऐड नहीं होगा क्या? ऐड experience सबसे नीचे, तो हमने यहाँ पे फुटर ऐड नहीं कर रखा, ओके दैट्स द रीजन. तो यहाँ पे इसको हटा लेते हैं यहाँ से, और वेरिफिकेशन नहीं, आ, किसी का भी फुटर यहाँ पे डाल देते हैं, फुटर तो सेम ही है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको कॉपी कर लेते हैं और ऐड experience नहीं, अपडेट रिज्यूमे में यहाँ पे नीचे आकर पेस्ट कर देते हैं, ठीक है, परफेक्ट। यहाँ पे अगर हम रिफ्रेश करेंगे देख सकते हैं अभी कुछ नहीं दिख रहा। हम यहाँ पे एक ऐड कर लेते हैं वेब डेवलपर कोडेंस क्लाउड मई 21 ये, और इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं, ऐड experience करते हैं, experience एडेड, परफेक्ट, और डिलीट करते हैं तो experience डिलीटेड, परफेक्ट। तो ये भी हमारा काम कर रहा है अब, ठीक है। हम एक experience ऐड करके रख लेते हैं, अच्छा नहीं लग रहा खाली खाली। मई 21 करंटली वर्किंग, यहाँ पेस्ट, ठीक है। तो ये experience हमारा ऐड हो गया इसमें, ठीक है। हम चाहें तो मल्टीपल एक्सपीरियंसेस ऐड कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि हम ऐड करना चाहते हैं कि नहीं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एक ऐड कर लिया। अब education के साथ भी हमें ऐसे करना सेम प्रोसेस काफ़ी। अब इस बार आसानी होगी कि हमने ऑलरेडी ऑलमोस्ट जो लॉजिक experience के लिए लगाया था वही लॉजिक हमारा इसके लिए भी लगेगा, education के लिए भी। तो चलो देख लेते हैं कैसे करते हैं। सबसे पहले हम education पे आते हैं, यहाँ पे हम अपना लिख देते हैं कि भाई bachelors of computer computer application Indira Indira Gandhi National Open यूनिवर्सिटी, ठीक है। कब स्टार्ट किया था भाई, तो कभी भी कोई भी डेट लिख दो, क्या फर्क पड़ता है, लिख दो करंटली वर्किंग की जगह आप लिख दो करंटली स्टडिंग, ठीक है, और एड education पे क्लिक कर दो तो देखोगे एड education dot P H P यहाँ पे आ गया। पर इसमें भी वो फाइलें नहीं आई होंगी जो हमें चाहिए, जैसे कि रिज्यूम आईडी, राइट। तो हम अपने अपडेट रिज्यूम पे जाते हैं और जैसा हमने अपने टॉप अप पॉपअप पे लिखा हुआ था वैसे इसमें भी ऐड करना पड़ेगा। आ, ये दोनों फाइलें हमें उसमें भी चाहिए अपने education वाले पॉपअप में। तो यहाँ पे हम आते हैं, फॉर्म स्टार्ट हमारा ये रहा और इसके अंदर हम यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, एज education पे क्लिक करते हैं। अब बस हमें यहाँ पे ऑलरेडी टाइप्ड है तो मैं बस यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा करंटली स्टडिंग एज education. यहाँ पे आ गए। हम यहाँ पे फाइल बना लेते हैं एक्शन से, न्यू, एक काम करते हैं इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी कर लिया हमने, यहाँ पे आए, हमने न्यू फाइल बनाई, यहाँ पेस्ट किया, एंटर दबाया। अब as education dot action dot P H P यहाँ पे बन गया। सेम ऐड experience जैसा है, यहाँ पे इसको ऑल करके कॉपी करेंगे, education पे आके पेस्ट कर देंगे, सेव करेंगे। यहाँ पे कुछ चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ेंगी तो यहाँ पे मैं इनको इको कर लेता हूँ और यहाँ पे हम इसे डाई कर लेते हैं ताकि डीबग करते चले साथ साथ। यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे रिज्यूम आईडी आया है, स्लज है, ठीक है। पोजीशन की जगह यहाँ पे हमें देखना है कि भाई कोर्स होना चाहिए, ठीक है। और इंस्टीट्यूट की कंपनी की जगह हमारे पास देखना है कि भाई इंस्टीट्यूट होना चाहिए, इंस्टीट्यूट। बाकी स्टार्टेड एंडेड सेम है और जॉब डिस्क्रिप्शन हमें नहीं देखनी है, ठीक है, परफेक्ट। बाकी हमें यहाँ पे रिज्यूम आईडी निकालनी है और स्लज निकालना है, वो तो सेम प्रोसेस है, ठीक है। कॉलम्स हो गया हमारा और हम देख लेते हैं ये स्लज हो गया, रिज्यूम आईडी हो गई, ठीक है, okay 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 okay, almost same है। यहाँ पे लिख देते हैं education एडेड, ठीक है। और वैल्यूज यहाँ पे एक बार हम इसको इको कर लेते हैं क्वेरी को, डॉलर क्वेरी, और एक्सपीरियंसेस की जगह यहाँ पे एजुकेशंस, एजुकेशंस को ऐड करना है और इसको मैं डाई से यहाँ पे हटा देता हूँ। इसको सेव करते हैं, यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, कंटिन्यू करते हैं तो insert into education course institute started ended resume ID values, ये हमारी बैचलर आईडी होगी, Indira Gandhi May 21 currently studying, ठीक है, परफेक्ट। तो ये भी हमारा ऐड हो गया और अ, मतलब ऐड करने का हमने लॉजिक बना लिया, जस्ट हम ऐड कर देंगे इसे, यहाँ पे हम इसे हटाएंगे और इसको हम कमेंट कर देते हैं और ये हमारा ऐड करने का लॉजिक बन जाएगा। इसे copy paste refresh, education added देख सकते हो लिखा आ रहा है और यहाँ पे education भी एक ऐड हो गई है।
यहाँ पे ज़ीरो लिखा आ रहा है, ओके मैं समझ गया क्यों लिखा आ रहा है। यहाँ पे हम education पे जाते हैं, स्ट्रक्चर में जाते हैं, स्टार्टेड को हमने यहाँ पे इंटीजर दे रखा है, जैसा हमने experience में दे रखा था, इसको हम वार कैरेक्टर कर लेते हैं, हंड्रेड रखते हैं इसको, सेव करते हैं, ठीक है। ये आ गया यहाँ पे education में। अब तो इसको हम डिलीट कर देते हैं यहाँ से, डिलीट हो गया। ओके डिलीट नहीं हुआ क्योंकि हमने डिलीट का भी बनाया नहीं है, हम बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हमने इसको बनाया सेम इसको हम कॉपी कर लेते हैं, कॉपी पेस्ट। अब ये डिलीट कॉपी बन गया ना, इसको हम ऐसे रीनेम कर लेते हैं। डिलीट एक्सपी की जगह लिख लेते हैं यहाँ पे डिलीट एडू, डिलीट यानी education. और यहाँ पे भी हमें सेम चीज़ चाहिए कि भाई आईडी होनी चाहिए पोस्ट की और रिज्यूम आईडी होनी चाहिए। फिर delete from educations where ID is this and post is this. तो यहाँ पे experience डिलीटेड की जगह आप लिखा है education डिलीटेड, ठीक है। अपडेट Resume PHP मोस्टलस प्लस प्लस, ठीक है। तो यहाँ पे हम education पे आते हैं, फिर से अपडेट Resume पे, और जो हमने डिलीट करने के लिए सिस्टम यूज़ किया था उसको हम यूज़ कर लेंगे सेम। जो मतलब experience डिलीट करने के लिए जो हम यूआरएल बना रहे थे ना, हमने यहाँ पे देखो ये यूआरएल बनाया है डिलीट xp डॉट php फलाना निमला, इसको हम पूरे को कॉपी कर लेते हैं आ, कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे आते हैं education के अंदर ऐड न्यू और इसके अंदर कर देते हैं पेस्ट। यहाँ पे बस एक्सपी की जगह यहाँ पे लिख लेते हैं एजो, बस बाकी हमारा काम हो जाएगा। हम यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, तो देखो यहाँ पे एक्सपी ऐड हो गया, मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ, education डिलीटेड लिखा गया, देखो education डिलीट भी हो गया। यहाँ पे ऐड न्यू पे जाते हैं, फिर से ऐड कर लेते हैं, currently studying education, education added, देखो यहाँ पे education ऐड हो गया हमारा, ठीक है। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीके से हो रहा है, राइट। ओके एंड अब skills पे आ जाते हैं। आई हैव नो skills लिखा हुआ है करंटली। Skills के साथ भी सेम करना है वही चीज़। हम एक काम करते हैं, स्किल पे पहले डिलीटेड वाला चीज़ चिपका देते हैं ताकि दिक्कत ना हो हमें। आ, ये रहा हमारा आई एम फ्रेशर, ठीक है, ये हो गया education skills, ये रहा हमारा skills, ठीक है। तो हम skills के डिलीट वाले टैग में पहले से यहाँ पे लिख देते हैं ताकि हमें बाद में ना करना पड़े बार बार। और यहाँ पे बस एक्सपी की जगह हमें करना पड़ेगा स्किल, क्योंकि हमने यहाँ पे X skill skill variable use किया है एक्सपी की जगह, ठीक है। तो बाकी तो Resume तो सेम है, ग्लोबल वेरिएबल है तो हम उसे ऐसे ही एक्सेस करेंगे। और डिलीट एक्सपी की जगह यहाँ पे हम लिख देंगे डिलीट स्किल। तो हमने स्किल के लिए भी डिलीट बटन बना दिया है और बाकी शो तो हो ही रहा है। स्किल में हम देख लेते हैं, स्किल में कुछ खास नहीं है, एक सिंपल सी लाइनर हमें देनी है तो दे देते हैं जल्दी से। आ, यहाँ पे हम जाते हैं ऐड न्यू पे और यहाँ पे भी हमें वो दोनों चीज़ें देनी पड़ेंगी जो कि हमने बाकियों में दी है। तो मैं नीचे की तरफ आ जाता हूँ, इन दोनों को यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद नीचे आते हैं ऐड एजू, ये हो गया हमारा ऐड ये, ठीक है, स्किल पेस्ट सेव किया, यहाँ पे आए रिफ्रेश किया, अभी आई हैव नो skills लिखा हुआ है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ H T M L C S S JavaScript, ठीक है, और इसे ऐड स्किल पे क्लिक करते हैं। अभी add skill dot action dot P H P पे चला गया, जाहिर सी बात है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और एक फाइल बना लेता हूँ, add skill dot action dot P H P, add skill dot action dot P H P. Refresh करते हैं इसे, परफेक्ट। सेम है जैसे हमने education ऐड किया, जैसे हमने, अ, बाकी चीज़ों को ऐड किया, ऐड स्किल भी बेस्ट वैसे है, उल्टा इसमें कम कॉलम्स हमें यूज़ करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया Resume आईडी, ठीक है। कोर्स की जगह यहाँ पे बस हमें क्या चाहिए, स्किल चाहिए। एक बार देख लेते हैं कि इसके अंदर हमें क्या मिल रहा है। यहाँ पे हम डाई कर देते हैं इस चीज़ को, यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो यहाँ पे स्लज, स्किल और Resume आईडी मिल रही है, ठीक है। बाकी हमें यहाँ पे कुछ नहीं चाहिए, हम इन सबको हटा लेते हैं, ठीक है। और, अ, रिफ्रेश करते हैं, ये Resume आईडी है, ये पॉप होकर Resume आईडी के अंदर आ जाएगी, then post to, then sludge, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। बाकी ये भी इसको भी बना देगा डायनामिक तरीके से, Resume आईडी हो गया, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया। इसको एक बार हम देख लेते हैं कि क्वेरी हमारी क्या जा रही है। ओके, यहाँ पे हम इको कर लेते हैं डॉलर क्वेरी को। तुम स्क्रीन को रोक के देख सकते हो क्योंकि मैं बहुत जल्दी जल्दी कोड कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत टाइम ऑलरेडी हो चुका है, तो मैं नहीं चाहता और वेस्ट हो टाइम, पर मैं समझा भी रहा हूँ, बोल भी रहा हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो इंसर्ट इनटू education, education पे नहीं इंसर्ट करना है, हमें इंसर्ट करना है Skills पे, Skills, ठीक है। तो इंसर्ट इनटू Skills, स्किल और resume ID, values H T M L C S S JavaScript 2, perfect, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसे को हटा देते हैं और इसको भी यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। सभी मैसेजेस ठीक हैं। यहाँ पे क्वेरी, क्वेरी यहाँ पे लिखना है स्किल एडेड, बस बाकी तो सेम है, परफेक्ट। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो स्किल एडेड का मैसेज यहाँ पे आ गया, देख सकते हो। और यहाँ पे H T M L C S S JavaScript लिखा रहा है। मैं चाहूँ तो ऐसे क्रॉस कर सकता हूँ। आ, चलो देख लेते हैं कैसे करेंगे हम ये चीज़। अपडेट रिज्यूम हो गया हमारा, हमने डिलीट एडू बनाया ना, इसको ही डुप्लीकेट कर लेते हैं, कॉपी और यहीं पे पेस्ट। अब इसको रीनेम कर लेते हैं, एडू की जगह यहाँ पे लिख लेते हैं भाई कि डिलीट स्किल, ठीक है, डिलीट स्किल। अब डिलीट स्किल के अंदर हमें है यहाँ पे और सेम हमें चीज़ें मिल रही हैं, पोस्ट आईडी और resume ID, query delete from skills where ID is this and resume ID is this, ठीक है। क्वेरी स्किल डिलीटेड, परफेक्ट। बाकी सब सेम है, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। यहाँ पे आता है, अब हम इसे डिलीट करते हैं। तो हमने डिलीट किया, स्किल डिलीटेड हो गया, देख सकते हो स्किल डिलीट हो गया, आई हैव नो skills लिखा हुआ है। मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ React and React React and React Native development development, ठीक है। ऐड स्किल कर दिया, स्किल ऐड हो गया। यहाँ पे हम ऐड करेंगे अब P H P, P H P Laravel CodeIgniter, ठीक है। ऐड स्किल, ये भी ऐड हो गया, देख सकते हो ऐड हो गया दोनों स्किल। मैं चाहूँ तो किसी एक को रिमूव कर सकता हूँ, स्किल डिलीटेड, स्किल हमारा डिलीट भी हो गया। तो हमने यहाँ पे बना लिया है, हमारा ये रिज्यूम बन के तैयार हो गया। रिज्यूम का डेटा हमारा डेटाबेस में है, ठीक है, और हम जिसे डिलीट कर पा रहे हैं, एक्सपीरियंसेस ऐड कर पा रहे हैं, एजुकेशन ऐड कर पा रहे हैं। और अब अपडेट रिज्यूम पे हम चले जाते हैं कि भाई ये रिज्यूम अपडेट हो जाए अगर हम अपडेट करें तो। जाहिर सी बात है ये सारी चीज़ें तो यहीं पे अपडेट हो जा रही हैं, राइट। हमें बस इसको अपडेट करना है, ऊपर वाले को अपडेट करना है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं कैसे करेंगे। आ, हम सिंपली यहाँ पे जाते हैं, सबसे ऊपर अपडेट रिज्यूम पे सबसे ऊपर, सबसे ऊपर चले गए और इसके अंदर हम फॉर्म जो हमारा बन रहा है ये रहा एक्शन क्रिएट रिज्यूम, इसको यहाँ से चेंज कर लेते हैं अपडेट रिज्यूम, ठीक है। ये आ गया, यहाँ पे हमने रिफ्रेश कर लिया इसे और बाकी सब डेटा तो वैसे ही है जैसा हमें चाहिए। हम यहाँ पे काम करते हैं, इसको अपडेट रिज्यूम पे क्लिक कर देते हैं, तो ये update resume dot action dot P H P पे आ गया। पर इसमें भी हमें रिज्यूम का डेटा चाहिए, पर हमने डेटा पास नहीं किया, तो हम डेटा पास कर लेते हैं। यहाँ पे ऐड स्किल पे जाते हैं, ऐड स्किल कह रहा हूँ, जो हमारा कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, हम्म, ये दोनों चीज़ें हम इसमें भी पास करा लेते हैं, रिज्यूम आईडी और जो भी हमारा। ऊपर जाते हैं फॉर्म यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे आईडी लिख देते हैं और यहाँ पे स्लज लिख देते हैं, ठीक है। तो ये रिज्यूम की आईडी और स्लज भी यहाँ पे हमारे साथ आएगा। परफेक्ट। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे अपडेट रिज्यूम पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आ गए हम, क्रिएट रिज्यूम जो है उससे मिलता जुलता होगा, तो हम यहाँ पे इसको कॉपी कर लेते हैं और इसको यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। एफ टू दबाते हैं और इसको यहाँ तक रखते हैं, क्रिएट की जगह यहाँ पे लिख देते हैं अपडेट रिज्यूम, ठीक है, यहाँ पे इनको प्रिंट करा लेते हैं और यहाँ पे डाई करा देते हैं। सेव, यहाँ पे रिफ्रेश किया, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो हमें फुल नेम मिल रहा है, ईमेल आईडी मिल रही है, ऑब्जेक्टिव मिल रहा है, मोबाइल नंबर मिल रहा है, डीओबी, रिलीजन, वो सभी चीज़ें मिल रही हैं जो हमें यहाँ पे हमने चेक करा रहे हैं ऑलरेडी। हम दो चीज़ें और चेक करा लेते हैं कि रिज्यूम आईडी भी मिल रही हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमें आईडी मिल रही हो, ये भी हम चेक कर लेते हैं। साथ में हम यहाँ पे देख लेते हैं स्लज भी मिल रहा हो, ठीक है, परफेक्ट। अब हम इसको क्या करते हैं, इसको यहाँ से कट कर लेते हैं, इसको यहाँ से डाई को कट कर लेते हैं और हम्म, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और इसको इको कर देते हैं डॉलर क्वेरी। यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो यहाँ पे क्वेरी आ गई इंसर्ट इनटू resumes. पर इस बार हमें इंसर्ट नहीं करना है, इस बार हमें अपडेट करना है। तो हम अब लिख देते हैं अपडेट, ठीक है, अपडेट resumes, और एट द एंड एंड में लिखेंगे वेयर। फिर उससे पहले हमें बीच में क्या लिखना है, हमें लिखना है सेट और फिर उसका वैल्यू, वो वाली तरीके से लिखना है हमें, ठीक है। चलो देख लेते हैं कैसे करेंगे हम ये चीज़। तो हम सीधा यहाँ पे कॉलम्स के अंदर काम करते हैं। हमें कैसे लिखना है, अपडेट करते वक्त हम कैसे लिखते हैं, अपडेट resumes, फिर लिखते हैं सेट, कुछ इस तरीके से सेट। उसके बाद हम कॉलम का नेम लिखते हैं और उसकी वैल्यू लिखते हैं कॉमा से सेपरेट करके, जितने भी हम वैल्यू को अपडेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ पे डॉलर कॉलम्स लिख देते हैं, वैल्यूज की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे हम कंडीशन लिख देंगे भाई कि वेयर जो आईडी है वो इक्वल है किसके, डॉलर रिज्यूम आईडी मिल रहा है क्या हमें, आ, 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 पोस्ट रिज्यूम आईडी के, ठीक है। तो जो आईडी आईडी है इक्वल है पोस्ट डॉट रिज्यूम आईडी के, यहाँ तक हम कॉपी कर लेते हैं इसे और यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं। और जो हमारा क्या कहते हैं इक्वल है स्लज के एंड, ठीक है, ये हो गया हमारा। नीचे अगर अभी फिलहाल तो हम क्वेरी देख रहे हैं तो पहले क्वेरी पे काम कर लेते हैं, बाकी ये वैल्यूज हो गई, ठीक है।
इनको हम हटाते हैं यहाँ से, हमें इनकी ज़रूरत नहीं है। ऑथ आईडी की भी ज़रूरत नहीं है हमें यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, अनडिफाइंड आईडी की resume underscore ID, oh sorry ID, यहाँ पे Resume अंडरस्कोर आईडी सिर्फ आईडी लिखनी है। रिफ्रेश, तो सेट देखो अपडेट Resumes सेट। अब यहाँ पे सेट को इस तरीके से लिखना है कि भाई यार कॉलम नेम, कॉलम नेम यहाँ पे लिखना है इक्वल टू, ठीक है, इसको डबल कोटेशन में लिख लेते हैं इक्वल टू, ये वैल्यू इसके अंदर जानी चाहिए। वैल्यू क्या है, तो वैल्यू ये है, ठीक है। देखो set ID equal to two, तो हमें आईडी को नहीं सेट करना है ऐसे, तो हम क्या करते हैं डॉलर पोस्ट टू को यहाँ पे लिख लेते हैं और डॉलर पोस्ट इसके अंदर ट्रांसफर कर लेते हैं, ठीक है। और पोस्ट टू को हम लूप पे चलाते हैं। अब पोस्ट टू में से क्या करेंगे, तो कुछ कुछ वैल्यूज को अनसेट कर देंगे। अनसेट कौन सी वैल्यूज को अनसेट कर देंगे, समझ रहे हो ना, क्योंकि हमने पोस्ट को ऊपर अलग लिखा है, क्योंकि पोस्ट के अंदर से अगर हम अनसेट कर देंगे ऊपर इस आईडी को और स्लज को, तो नीचे एक्सेस नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए मैंने ऐसा किया है। तो ठीक है, तो मैं यहाँ पे पोस्ट टू लिख देता हूँ और इसके अंदर से क्या अनसेट करना है, सबसे पहले तो मुझे आईडी अनसेट करना है भाई, कि आईडी को नहीं दिखाना है मुझे, ठीक है। आईडी के बाद अनसेट करना है मुझे स्लज, कि स्लज भी अपडेट होने वाली चीज़ नहीं है, तो स्लज को भी हमें अपडेट नहीं करना है। ये हो गया। हम यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो देखो रिज्यूम टाइटल यहाँ पे लिखा आ रहा है, full name, email ID, objective, और हमारा ऑब्जेक्टिव के बाद यहाँ पे आ रहा है मोबाइल नंबर, ठीक है, डीओबी, ओके। हमें यहाँ पे जेंडर मिल रहा है, फिर रिलीजन मिल रहा है, नेशनैलिटी इंडियन हो गया, मैरिटल स्टेटस हो गया, हॉबीज, वॉचिंग, सब कुछ हमें मिल रहा है, ठीक है। एंड में हमें स्लज मिल रहा है, where ID equal to two and slug equal to this, perfect. हमें यहाँ पे अपडेटेड ऐड भी ऐड कराना है, वो हमने ऐड नहीं करा, हम ऐड करा लेते हैं। अभी अगर तुम देखो तो हमारे एंड में एक कॉमा एक्स्ट्रा लगा होगा, यहाँ पे देखो ये कॉमा एक्स्ट्रा लगा होगा, ये भी फिक्स हो जाएगा। आ, तो मैं वापस से कोड में आता हूँ अपने, और यहाँ पे हम डॉलर कॉलम्स में कंकेटिनेट कर लेते हैं एक और, आ, जिसके अंदर हम लिखेंगे अपडेटेड एट इक्वल टू लिख के इसके अंदर हम ऐसे कर देते हैं, ठीक है, परफेक्ट। इसको हमने सेव किया और इसको हमने यहाँ से हटा दिया, ठीक है। ये हमारी डीबी क्वेरी चल गई। रिज्यूम एडेड की जगह आप लिख देंगे रिज्यूम अपडेटेड, ठीक है। और बाकी नीचे ठीक है, बाकी नीचे जो है रिडायरेक्शन वो तो यहीं पे होगा, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ पूरे को और ऐड education में जो है इसको नीचे को पूरे कॉपी कर लेता हूँ। Add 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 update resume, resume updated, resume updated, same यहाँ पे, सेम यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे पोस्ट टू लिखा हुआ है हमें, पर हमने तो पोस्ट टू में से स्लैश हटा दिया था, राइट? तो हमें बस पोस्ट कर देना, बात खत्म, प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। तो या आई थिंक चीज़ें हो गई हैं, एक बार देख लेते हैं रिफ्रेश करके। तो यहाँ पे कोई पॉपअप नहीं आया, आना चाहिए था राइट, तो नहीं आया, मतलब अपडेट नहीं हो रहा हमारा, है ना। हम्म, कुछ दिक्कत हो रही है इसका मतलब। वेयर यहाँ पे लिख देते हैं डाई रिफ्रेश। इसके नीचे भी क्या हमने वो नहीं लिखा क्या, अपडेट रिज्यूमे हमने डाला तो था अभी जस्ट डाला तो हुआ footer. Syntax error missing after argument list, कहाँ? सॉइल फायर अननोन कॉलम, अच्छा ये एरर आ रहा है, unknown column, what update resume, update resume ये रहा, दिक्कत आ रही है हमारी क्वेरी में कोई मिस्टेक है इसका मतलब है ना। हम यहाँ पे इको करते हैं डॉलर क्वेरी, इसको कर लेते हैं यहाँ पे डाई, ठीक है।
यहाँ पे नीचे की तरफ आते हैं, अपडेट रिज्यूम पे क्लिक करते हैं, तो update resumes set resume title web developer, full name is equal to this, this objective equal to this, और ऐसे ही यहाँ पे करते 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 एंड तक आते हैं। Languages equal to this, address equal to this, slug equal to, अच्छा ये आएगा हमारा, स्ट्रिंग है तो ये हमारा कोटेशन के अंदर आएगा, ठीक है, और हमने शायद इसको कोटेशन के अंदर नहीं डाला है। Where slug equal to this, update resume action, ये हो गया हमारा where slug equal to this, हो गया। तो आई थिंक अब हमारा मैसेज शो होना चाहिए। हमें रिफ्रेश करते हैं इसको, देखो रिज्यूम अपडेटेड लिखा आ रहा है, परफेक्ट। अपडेट रिज्यूम पे क्लिक करते हैं, रिज्यूम अपडेट लिखा आ रहा है। हम एक बार अपडेट करके देख लेते हैं, U U U U seven eight three eight four zero three nine one six, ठीक है। बाकी डेट ऑफ बर्थ ठीक है, इसको पंद्रह कर देते हैं, मेल, मेल को फीमेल कर देते हैं, इसको मुस्लिम कर देते हैं, इंडियन को नॉन इंडियन कर देते हैं, सिंगल को डिवोर्स कर देते हैं, ठीक है, इसको भी कुछ भी लिख देते हैं, इसके आगे कुछ भी लिख देते हैं, इसके आगे कुछ भी लिख देते हैं। अपडेट रिज्यूम अपडेटेड देख सकते हो और सब बिल्कुल अपडेट हो चुका है हमारा, ठीक है। पंद्रह सात नाइनटीन नाइनटी नाइन मुस्लिम, परफेक्ट। तो ये चीज़ तो हमारी परफेक्टली काम कर रही है। हमने यहाँ पे सक्सेसफुली रिज्यूम अपडेट कर लिया, इसमें experience ऐड करने का, education ऐड करने का, स्किल्स ऐड करने का भी हमने बना लिया। तो आई होप तुम्हें ये चीज़ पसंद आई होगी। हम बैक कर देते हैं। ओके, बैक से तो यहीं पे आएगा, राइट, जाहिर सी बात है। तो इस बैक बटन का हमें थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। मैं चाहता हूँ यहाँ पे बैक करने पे माई रिज्यूम्स पे चला जाए। ये हिस्ट्री बार बार जा रही है क्योंकि पेज रीलोड हुआ है ना, इसके वास्ते। तो मैं सबसे ऊपर जाता हूँ अपडेट रिज्यूमे पे और बैक बटन पे यूआरएल लगा लेता हूँ थोड़ा अलग टाइप का, ठीक है। सबसे ऊपर गए हम, यहाँ पे आ गए, बैक बटन हमारा कहाँ गया, हम्म, ये रहा। तो इसको हम ऑन क्लिक से यहाँ से हटा लेंगे और इसको हम एच आर ई एफ दे देते हैं, H R E F my resumes dot P H P का। सेव किया हमने, यहाँ पे आके रिफ्रेश किया हमने। अब हम बैक जाते हैं तो देखो बैक पे आ गए। अब यहाँ पे डिलीट का भी बनाना था हमें, डिलीट पे क्लिक करने पे अभी कुछ भी नहीं हो रहा, मैं चाहता हूँ डिलीट हो, तो कैसे करेंगे, हम सिंपली आएंगे यहाँ पे आएंगे अपडेट माई रिज्यूम्स पे, माई रिज्यूम्स, माई रिज्यूम्स, पम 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 पम, कहाँ गया माई रिज्यूम्स, यहाँ पे हम आते हैं और यहाँ पे हम देखेंगे कि कहाँ पे हम अपडेट कर सकते हैं। हमें यहाँ पे डिलीट का बटन कहाँ मिल रहा है, ये रहा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें सिंपली यहाँ पे एक्शंस के अंदर जाना है, वहाँ पे delete resume dot action dot P H P पे भेजना है इस चीज़ को, और साथ में क्या भेजना है, आईडी भेजनी है रिज्यूम की सबसे पहले, उसके बाद बस रिज्यूम की आईडी भेजनी है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे आ, resume ID, perfect. यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे किसी पे भी क्लिक कर लेते हैं। अब ये डिलीट देखो यहाँ पे आ गया delete resume dot action dot P H P I D equal to four. तो इसके लिए भी बहुत ही इजी तरीके जैसे हम स्किल डिलीट कर रहे हैं वैसे ही हमें बाकियों को भी करना है। कॉपी यहाँ पे कर लेते हैं, यहाँ पे आके हम पेस्ट कर देते हैं और इसको मैं नाम देता हूँ रीनेम करके डिलीट स्किल की जगह यहाँ पे देते हैं डिलीट रिज्यूम। एंटर मारा हमने। यहाँ पे पोस्ट के अंदर हमें गेट मिल रहा है और सिर्फ आईडी मिल रही है, ठीक है, और हमें कुछ चाहिए भी नहीं, हमें सिर्फ रिज्यूम आईडी चाहिए जो कि हम आईडी के नाम से यहाँ पे दे रहे हैं। तो यहाँ पे डिलीट फ्रॉम Skills की जगह हम लिख लेते हैं delete from resumes where ID equal to post ID, और हमें यहाँ पे ऑथ आईडी ले लेते हैं ताकि वेरीफाई, डबल वेरीफाई हो जाए कि भाई ये उसी यूजर का है जिसका हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये रहा ऑथ आईडी हमने यहाँ पे गेट कर रखा था अपडेट प्रोफाइल वाले में, तो यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ इस चीज़ को और डिलीट रिज्यूमे पे जाते हैं और इसके अंदर हम यहाँ पे कर लेते हैं पेस्ट, यानी ऑथ आईडी। तो यहाँ पे जहाँ पे, अ, पोस्ट आईडी, तो यह है रिज्यूम आईडी की जगह हम लिख लेते हैं यूजर आईडी। यूजर आईडी जो है वो इक्वल है किसके, वो इक्वल है ऑथ आईडी के, ऑथ आईडी के इक्वल है, ठीक है। ये हो गया हमारा डीबी क्वेरी सेट अलर्ट, यहाँ पे लिख लेते हैं रिज्यूम डिलीटेड, ठीक है। और ये इसको ऐसा देने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको सिंपली हम रिडायरेक्ट करवा लेंगे माई रिज्यूम्स पे, माई रिज्यूम्स पे रिडायरेक्ट करा लेना है, बात खत्म। इसका कर लेते हैं कॉपी और इसको कर देते हैं यहाँ पे पेस्ट, इसको यहाँ कर देते हैं पेस्ट, कर देते हैं पेस्ट, परफेक्ट। यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो देखो रिज्यूम डिलीटेड लिखा आ गया। मैं इसको डिलीट करूँ अगर तो भी रिज्यूम डिलीटेड लिखा आ गया। पर अभी एक चीज देखोगे तो डिलीट हो रहा है, पर क्या डिलीट हो रहा है, ठीक है, क्या डिलीट हो रहा है। यहाँ पे अगर आओ तो यहाँ पे देखोगे अगर तुम आ, तो कहाँ गया हमारा एजुकेशन Skills देखोगे तो Skills तो हमारा वैसी है, और क्या कहते हैं हम experience जो ऐड किया हमने वो भी वैसी है, ये तो डिलीट नहीं हुआ। जब अगर हमने रिज्यूम ऐड कर दिया, मान लो इसको मैंने डिलीट कर दिया तो अब देखो एक भी रिज्यूम नहीं है, ठीक है, पर यहाँ पे ये सब ऐड हो रखा है, ठीक है, ठीक है। तो देख सकते हो ये डिलीट नहीं हुआ। मैं चाहता हूँ ये भी डिलीट हो, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें अपनी डिलीट क्वेरी में थोड़ी सी चेंजेस करनी पड़ेंगी, ठीक है। यहाँ पे हमें थोड़ी सी चेंजेस करने पड़ेंगे, चलो देख लेते हैं वो क्या करना है हमें। आ, हमें सिंपली यहाँ पे जाना है और <clears throat> ठीक है, यहाँ पे तीनों टेबलों के नाम लिखने हैं हमें। सबसे पहले हमें delete resumes, then skills, then educations, then XP experiences, experiences, experiences की स्पेलिंग ठीक है ना, एक्सपीरियंसेस, ठीक है। Delete resumes, skills, education and experiences, सबको डिलीट करना है फ्रॉम resumes, ठीक है, फ्रॉम resumes. अब इसमें हम टेबल को ज्वाइन करेंगे, ठीक है। आ, मैं एक काम करता हूँ, इनको ना ऐसे कंकेटिनेट कर देता हूँ ताकि तुम्हें सही से समझ आए। इसको यहाँ से नीचे मार देते हैं, डॉलर क्वेरी कंकेटिनेट, टुकड़ों में कर देंगे ताकि तुम्हें अच्छे समझ में आए। क्वेरी इक्वल टू, अब इसके अंदर हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे हमने लिख दिया डिलीट फ्रॉम resumes, ठीक है। अब इसके अंदर हम लिखेंगे भाई लेफ्ट ज्वाइन। लेफ्ट ज्वाइन क्या होता है ये हम कभी और पढ़ेंगे, फिलहाल के लिए देखो लेफ्ट ज्वाइन। अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे हमें उससे टेबल का नाम लिखना है जिसको हम ज्वाइन करना चाहते हैं अपने इस वाले रिज्यूम वाले टेबल पे। तो हम इसको ज्वाइन करना चाहते हैं भाई, आ, सबसे पहले हमने क्या skills है ना, skills on resumes dot I D equal है कहाँ, resumes डॉट आई डी इक्वल है skills डॉट resume I D के, ठीक है, बिल्कुल ऐसे। और ये हो गया हमारा पहला ज्वाइन, ठीक है। इसके बाद हमें एक और ज्वाइन करना है, इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। लेफ्ट ज्वाइन सेम ऐसे हमें skills जैसे हमने इसको लिखा है वैसे हम लिखेंगे educations on this education dot resume ID, ठीक है। इसको कॉपी कर लेते हैं, फिर से एक और लेफ्ट ज्वाइन मारेंगे हम, ठीक है। लेफ्ट ज्वाइन एजुकेशन, इसमें हम लिखेंगे इस बार experiences, X P E R I E N C E S on this, इसको हम कॉपी कर लेते हैं, copy as this where resume dot I D जो है, resumes डॉट आई डी जो है इसके इक्वल है and resumes dot user I D जो है वो इसके इक्वल है, ठीक है। ये हमने क्वेरी में चेंज की है। अब देखो अब क्या होता है, अब मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे जाता हूँ, मैं यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करता हूँ, मैं एक रिज्यूम क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। रैंडम डिटेल्स है यहाँ पे, बहुत ही रैंडम डिटेल्स है, मैं यहाँ पे रिज्यूमे क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। अ, ठीक है, तो मैंने एक रिज्यूम क्रिएट कर लिया। अब मैं इसको एडिट करूंगा अगर, और यहाँ पे एक experience ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। पहले मैं क्या करता हूँ कि मैं एक्सपीरियंसेस में से सब कुछ डिलीट कर देता हूँ। ओके कर दिया मैंने, और skills के अंदर से भी डिलीट कर देता हूँ, और एजुकेशन के अंदर से भी डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। ये हमने डिलीट कर दिया सबके अंदर से। यहाँ मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ एक education.
कुछ भी जॉब डिस्क्रिप्शन डाल दिया, ठीक है। ये मैंने education ऐड कर लिया एक, और यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया, मतलब experience ऐड कर लिया, यहाँ पे हम एक education ऐड कर लेते हैं, ठीक है, करंटली स्टडिंग, हमने एक education भी ऐड कर लिया। अब यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं स्किल, स्किल मल्टीपल ऐड कर लेते हैं, ठीक है। देखो हमने मल्टीपल skills यहाँ पे ऐड कर ली। अब अगर हम यहाँ पे जाके देखेंगे तो देखो यहाँ पे ऐड हो रखा है education, experience ऐड हो रखा है, skills ऐड हो रखे हैं, ठीक है। अब देखो, अब अगर हम अपने रिज्यूम को डिलीट करते हैं तो क्या होता है, हम यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे डिलीट करते हैं तो ये डिलीट नहीं हुआ, किसी टाइप का एरर दे रहा होगा। ओके, हम देख लेते हैं क्या एरर दे रहा है। आ, यहाँ पे आते हैं हम और यहाँ पे डाई कर देते हैं इस चीज़ को। अच्छा, एक्सेप्शन आ गया ना, तो ये इसके अंदर आ रहा होगा ना। हम्म, इसको कमेंट कर देते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पे इको कर लेते हैं भाई, क्या एरर आ रहा है, dollar error get message refresh unknown column education, spelling कहीं गलत लिख दिया हमने, है ना, एडुकेशंस, एडुकेशंस क्या है यार, एडुकेशंस, ठीक है, हो गया डिलीट। तो देखो डिलीट हो गया हमारा, ठीक है। अब नो resumes अवेलेबल लिखा आ रहा है। अब अगर तुम देखोगे तो skills के अंदर से भी डेटा डिलीट हो गया और एक्सपीरियंसेस के अंदर से भी डेटा डिलीट हो गया, education के अंदर भी डेटा डिलीट हो गया। तो इस तरीके से हमने मल्टीपल टेबल्स के अंदर से एक बार में डेटा डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। हमने काफी कूल चीज इस वीडियो में देखी है, करना सीखना, और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे और भी फीचर्स बनाना Resume Builder से रिलेटेड। इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, अब मेरे ख्याल से सीरीज की सबसे लंबी वीडियो है ये, बट इसमें हमने जो फीचर्स बनाए वो टाइम टेकिंग फीचर्स थे, तो इसलिए ज़रूरी था, ठीक है। तो this video के लिए इतना ही रखते हैं, और कोई भी अगर डाउट या कोई भी क्वेरी है तुम्हारा तो तुम डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन कह रहा हूँ, कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ तुमसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and keep learning, keep coding.